Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, कोटी, jacket, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने एट के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस वन फंदा हम एक्स्ट्रा डालेंगे। दस नंबर की सिलाई में हम इस पैटर्न को बना लेंगे। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए, एक फंदा सीधा। फिर हम यहाँ पे एक जाली डालेंगे तो यहाँ पे हमने सिलाई में धागे को रोल कर लेना है, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब इन्हीं आठ फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, ये पाँच, छः, सात, आठ, इन्हीं आठ फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तो देखिए धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आएगा। फिर हम यहाँ पे एक जाली डालेंगे तो धागा अपनी साइड रहेगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे तो धागा अपनी साइड करेंगे, फिर सिलाई में धागे को ऐसे रोल करेंगे, फिर देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, लास्ट का फंदा सीधा। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो फंदा सीधा है उसको सीधा बुनेंगे, जो फंदा उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो जाली वाले फंदे हैं ये उल्टे आएंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, जाली से बने हुए फंदे भी उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे, सीधे फंदे को सीधा, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट तीन फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए। नेक्स्ट तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर एक जाली डालेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे और धागे को सिलाई में रोल करते हुए आगे लाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा आएगा, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा आएगा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो में जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे ही बुनेंगे, सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे और उल्टे फंदों को उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो जाली से बने फंदे हैं ये भी उल्टे आएंगे, यहाँ पे पांच फंदे उल्टे आ जाएंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फिफ्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए। नेक्स्ट हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा आएगा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे ही बुनेंगे। पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से सेवंथ रो। अब सेवंथ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, तो देखिए इन दोनों फंदों को हम राइट नीडल में उतारेंगे, फिर ऐसे पलटा के इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे, तो देखिए ऐसे इस तरीके से सिलाई डालेंगे, बैक साइड की तरफ से दो का एक करेंगे। फिर देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, फिर हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। नेक्स्ट हमने इन दो फंदों को राइट नीडल में बिना बुने उतारना है और फिर पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करना है, फिर दो का एक कर लेना है, फिर तीन फंदे सीधे, फिर दो का एक करेंगे, तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए एट्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा आ जाएगा, पांच फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। नेक्स्ट हम दो फंदे बिना बुने उतारेंगे, फिर इनको पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और दो का एक करेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, फिर देखिए दो फंदों में एक साथ सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे।
धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, फिर दो का एक करेंगे तो दो फंदे हम बिना बुने उतारेंगे, फिर इनको पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा लास्ट का सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए टेंथ रो, जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए ये तीन फंदे सीधे आ जाते हैं, इनमें से एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। अब नेक्स्ट हमने दोनों फंदों को एक साथ बुनना है, तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, दो का एक किया। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम इस फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से। देखिए फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम बिना बुने उतार लेंगे, बिना बुने उतार लेना है। अब नेक्स्ट दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा लास्ट का सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए ट्वेल्थ रो, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे, सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्टीन रो। अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए हमारा ये वाला पैटर्न इस वाले सीधे फंदे के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा और ये सीधे फंदों का पैटर्न हमारा यहाँ पे ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए हमने यहाँ पे पैटर्न को शिफ्ट करना है। तो देखिए एक फंदा हमने उल्टा बुना, धागा अपनी साइड, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड करेंगे ऐसे, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे, सिलाई में लपेटते हुए फिर धागे को आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्टीन रो कंप्लीट हो गई। थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमारा ये पैटर्न यहाँ पे इन फंदों के ऊपर, जो फंदे हमने एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा बुना था, इसके ऊपर शिफ्ट हो गया और सीधे फंदों के ऊपर हमारा ये वाला पैटर्न, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, ये वाला पैटर्न यहाँ पे शिफ्ट हो गया। अब हमने सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाना है।
और अपने पैटर्न को कंप्लीट कर लेना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.